हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुमित कटारिया। बस सामने खड़ी है अपनी nexon और आज की वीडियो ना बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है nexon ओनर्स के लिए, क्योंकि भाई पिछले कुछ टाइम से मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि भाई हमारी nexon के अंदर जो है माइलेज नहीं आ रहा, पिकअप डाउन हो रहा है और सर्विस के बाद जो है ये इशू आ रहा है। तो भाई उसके ऊपर मैं जो है बात करने वाला हूँ और आज की वीडियो में उसका सॉल्यूशन भी दूंगा। आप सॉल्यूशन तो देखो बोनट पर रखा हुआ है, बट आपको जो है मैं आपको डिटेल के अंदर बताऊंगा क्या वो चीज़ है जो आपकी ये पिकअप का इशू, ये जो माइलेज का इशू जो है सॉर्ट आउट कर देगी। तो भाई देखो, मैंने सबसे पहले ना माइलेज मैंने इसके अंदर नोटिस किया कि भाई मेरी गाड़ी का जो है माइलेज सडनली ड्रॉप हो गया। गाड़ी को ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, गाड़ी जो है अभी अपना एक साल ही हुआ है इस गाड़ी को, ऑलमोस्ट अभी हुआ है हाल ही में। और गाड़ी जो है सिर्फ और सिर्फ अभी अगर मैं आपको दिखाऊं साढ़े चौदह हज़ार ऑलमोस्ट चली है गाड़ी। गाड़ी ज़्यादा चली भी नहीं, ठीक है। थर्ड सर्विस इसकी हो चुकी है क्योंकि भाई एक साल हो गया था, बट पता नहीं क्या हुआ, धीरे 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 इस गाड़ी का जो है माइलेज ड्रॉप होने लगा। चार पाँच हज़ार चली तो भाई ठीक ठाक ही माइलेज देने लगी थी, उसके बाद से छः सात हज़ार किलोमीटर के बाद से आठ हज़ार तक ये फिर जब माइलेज ड्रॉप करने लगी। यार मेरे को भी नहीं समझ में आया इस गाड़ी के अंदर हुआ क्या, क्या नहीं, क्या कारण है, ठीक है। थर्ड सर्विस के बाद हुआ था मेजरली, पता नहीं क्या हो रहा है आजकल की भाई सर्विस के बाद ना टाटा की गाड़ियों का माइलेज डाउन हो रहा है। अगर आपने ये चीज़ नोटिस करी हो, ये सेम मेरी सिचुएशन अल्ट्रोस के साथ में भी हुआ है। अल्ट्रोस में तो कम हुआ, इसमें तो बहुत ज़्यादा हुआ था। अब मैं अगर इस गाड़ी को ना भाई फ्यूल डलवाता था ना, और अगर मैं मान लो दस किलोमीटर गया और ये डिस्टेंस टू एम्प्टी दिखा रही है अपना 200 किलोमीटर, 10 किलोमीटर चलाई और कोई जाम वाले कंडीशन में भी नहीं, तो वहाँ ये गाड़ी ना भाई साहब सीधा सीधा 20 किलोमीटर कम कर रही थी। और बहुत जल्दी ना इसके जो फ्यूल के बार होते हैं ना वो डाउन हो रहे थे। तो भाई मैं भी परेशान, मैंने कहा भाई हाथी पाल लिया क्या मैंने, 1.2 लीटर इंजन ही तो है इसका, टर्बो चार्ज, टर्बो भी मैं इतना नहीं एक्टिवेट कर रहा भाई, इतनी जो है हार्ड एक्सलेट नहीं कर रहा, उसके बावजूद भी भाई बहुत ही गंदा ये माइलेज निकाल रही थी। मतलब दिख रहा था जो डिस्टेंस टू एम्प्टी होता है ना, आपको ये चीज़ दिखा देता हूँ पूरा जो डिटेल के अंदर बात करूँगा। देखो आधी अधूरी वीडियो मैं नहीं बनाने का। अभी जैसे कि ये दिखा रही है 120 किलोमीटर दिखा रही है, मान लो मैं यहाँ से 2-4 किलोमीटर गया तो सीधा सीधा ये 105 पे आ जाती थी। ये फ्यूल का बार बहुत जल्दी गिर रहा था। कुल मिला के ये जहाँ मैं ए टू बी पॉइंट जाया करता था ना, वहाँ भी है ये गाड़ी अब बहुत ज़्यादा तेल पीने लग रही थी। मतलब लिटरली मेरी दीदी भी कह रही थी भाई गाड़ी में क्या हो गया, तूने गाड़ी में क्या कर दिया, ये गाड़ी जो माइलेज नहीं दे रही। फिर भाई देखो मैंने अपना वाला फॉर्मूला ना, ना जो है करा, मैंने जो अपनी टियागो के अंदर, टिगोर के अंदर ना इरिडियम वाले स्पार्क प्लग डाल रखे थे, तो वही मैंने इसके अंदर वही किया, iridium spark plug मंगवाए, ठीक है। चार का सेट मिला, बट इस गाड़ी के अंदर तीन आते हैं और ये मैंने मंगवाए। अगर मैं आपको दिखाऊं, एक तो मेरे पास अभी भी बच रहा है जो कि मैं अल्ट्रोज़ में लगवा दूंगा। अल्ट्रोज़ के लिए मैंने दो मंगवा रखे हैं, तीसरा मेरे पास ये इसके अंदर आ ही गया था, तो ये चार का सेट आया था। और ये बूडमो से नहीं मिला मेरे को, मोटर पार्ट से मिला था, जो कि मेरे को महंगे पड़े थे वहाँ से। बूडमो पे तो ये सस्ते भी हैं। अभी जो आगे बता बात करूँगा तो आप ये देख सकते हैं, ये तो इसके पुराने वाले हैं, ठीक है। आप इनकी कंडीशन देख लो, बॉश के आते हैं, ठीक। ये तो पुराने वाले हैं, जो कि मैंने आपको ये ऐसा दिखाने के तौर पे ये दिखाया, ठीक। और जो मैं दूसरे वालों की मैं बात कर रहा हूँ ना, जो उसके साथ आता है, वो है ये, ठीक है। चार का सेट आया था क्योंकि उस पर चार ही अवेलेबल था। अगर आप बूडमो से लेते हो आपको तीन मिल जाएंगे। तो भाई आप खुद ही देख लो, ये iridium spark plug है जो कि इसके साथ में आए हैं, ठीक है। 0.9 mm का गैप आया था इसके साथ। अब मैं थोड़ी सी स्पेसिफिकेशन के बारे में बात कर लेता हूँ, किस तरीके से इंस्टॉलेशन होगी या जो चीज़ है। तो सबसे पहले देखो ये इतने रुपए का, पाँच सौ नब्बे रुपये का एम आर पी है। तो कहीं ना कहीं आपको जो है ये कई बार चार सौ पचास, चार सौ तीन, पाँच सौ तक के ये मिल जाएंगे बूडमो पे। इनका जो प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है और इतनी डिमांड है ना भाई इनकी, पाँच दिन के अंदर ना भाई बूडमो से भी आउट ऑफ स्टॉक हो जाते हैं। बाकी आप लोकल मार्केट से मत लीजिएगा क्योंकि भाई इनके अंदर डुप्लीकेसी बहुत आती है, ठीक है। बाकी भाई ये कुछ ऐसे भी होते हैं खामा खा की, मतलब खामा खा की वो क्या मतलब क्या मिल रहा है भाई, करन दो यार जिसको भी करना है। अपने टॉपिक पर आते हैं। तो भाई ये अपना जो है iridium spark plug इसके अंदर डले हैं। 0.9 mm गैप आता है इसके अंदर, तो आपको गैप छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, ऑलमोस्ट उतना ही गैप जो है इसके अंदर मेंटेन है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो अगर आप देख सकते हैं तो गैप आपको जो है चेंज कराने की ज़रूरत नहीं है, जैसे हैं वैसे आप इनके अंदर डाल दीजिए। मैंने जो है भाई डालने का प्रोसेस आपको नहीं दिखाया क्योंकि भाई देखो डालने का प्रोसेस ऐसा है कि कई बार होता क्या है, लोग बाग करते क्या है कि इनको जब स्पार्क प्लग को डालते हैं ना तो ऐसे गिरा देते हैं, अब इनका जो गैप ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से भाई गाड़ी जो पटाखे मारने लगती है, पिकअप का इशू आने लगता है और भाई बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर हो जाती हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, आप खुद इंस्टॉलेशन ना करें। अगर आप एक्सपर्ट हो तो कर लेना, नहीं तो भाई आफ्टर मार्केट में पचास रुपये लेगा, तीनों आपके स्पार्क प्लग डाल के दे देगा। मैंने जो छोटा सा पार्ट बनाया था जब मैं डाल रहा था, तो आपको जो है मैं ऐसा सबूत के तौर पर दिखा देता हूँ कि मैंने इस गाड़ी के अंदर डाले हैं या नहीं। बाकी जो अभी बोनट उठा के जो है और चीज़ें मैं आपको समझा देता हूँ। तो आपको करना क्या है, ये एयर फिल्टर हटाना और नीचे की साइड यहाँ पर आपको जो स्पार्क प्लग की कॉइल दिख रही है, इनको जो दस नंबर के बोल्ट से खोलना है और यहाँ जो स्पार्क प्लग डालने हैं, ठीक है। पाँच मिनट का काम है। अगर आपके पास टूल्स है, स्पार्क प्लग खोलने वाला है तो आप जो खुद ही कर सकते हैं। बाकी मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप ये चीज़ करें क्योंकि भाई कहीं ना कहीं वो गैप का इशू हो जाता है। अगर आपसे जो गलत गिर गया तो वहाँ जो वो इशू आ जाएगा। तो भाई ये तो बात रही कि मेरे को प्रॉब्लम क्या आ रही थी, इंस्टॉलेशन कैसे करी। अब मैं बात कर लेता हूँ भाई इसको डालने के बाद ना क्या क्या चीज़ें जो है फ़र्क हुई हैं। तो सबसे पहले ना मेरी गाड़ी को जैसी मैंने स्टार्ट किया तो भाई फ़र्क तो मेरे को वहीं पता चल गया था। इतनी भाई इस स्पार्क प्लग ने नॉइस कम कर दी, इतनी वाइब्रेशन कम कर दी थी ना, जिसकी मतलब कोई हद नहीं, मतलब अंदर कैबिन नॉइस लिटरली आधी हो चुकी थी। तो वो चीज़ के अंदर मेरे को फ़र्क पड़ा इस गाड़ी के अंदर, ठीक। दूसरा फिर मैं जो है तेरह तारीख को मैंने डाले थे, अट्ठारह तारीख को मैं ट्रिप पे चला गया था। मैंने कहा यार थोड़ा सा इसको चलाएंगे तो और पता चलेगा। तो वहाँ मैंने गाड़ी बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ किलोमीटर चलाई, ठीक है। मनाली गया था, पूरा व्लॉग आप देख सकते हैं। वहाँ भी मैंने जो अपडेट किया था स्पार्क प्लग के बारे में, ठीक है। इसके अंदर जो है ना मैंने iridium spark plug डाले थे और भाई उसके बाद से मैंने गाड़ी को एक हज़ार किलोमीटर चला दिया कम से कम। और अभी भी मैं पहाड़ी रास्ते पे हूँ, मनाली के अंदर हूँ और इतना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। खुद ही आप देख लीजिए भाई गाड़ी के अंदर अब वाइब्रेशन भाई बहुत ही कम हो गई। मतलब कहने का ये है कि कम से कम नहीं कम से कम फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट का डिफरेंस आ गया है। पिकअप गाड़ी काफ़ी अच्छा ले रही है और जो है माइलेज भी इसका बढ़ गया। अगर आप देख सकते हैं कि भाई नाइनटीन पॉइंट वन का ये माइलेज शो कर रही है। वहाँ पर चलाने में इतना जो फ़र्क मिल रहा था ना, गाड़ी गियर शिफ्टिंग काफ़ी अच्छी करी थी क्योंकि ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है तो मेरे को अच्छा खासा जो रिस्पॉन्स मिल रहा था, जो जर्क था ना वो ख़त्म हो गया था, स्मूथ हो गया था इंजन, मतलब बहुत ज़्यादा वाइब्रेट नहीं कर रहा था, हार्ड एक्सेलरेट नहीं करना पड़ रहा था। गाड़ी का जो इनिशियल पिकअप था ना उसके अंदर काफ़ी जो मेजर डिफरेंस आया। अच्छा खासा ये जो है पुल कर रही थी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और फुल लोड और एसी की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। विदाउट एसी पे तो आपको और अच्छा पिकअप मिलेगा, विद एसी के साथ भी आपको काफ़ी अच्छा ये पिकअप प्रोवाइड करा रही थी। जो मेन इसके अंदर प्रॉब्लम आई थी ना कि भाई ये डिस्टेंस टू एम्प्टी और अपना जो है ये एकदम से बार ख़त्म करी थी भाई, उसके अंदर भी फ़र्क हो गया था। अब जो है डिस्टेंस टू एम्प्टी जितने किलोमीटर चल रहा था ऑलमोस्ट उसके हिसाब से ही जो है मतलब ये किलोमीटर गिरा रही थी, तो वो चीज़ ठीक हो गई। थोड़ा बहुत तो इनएक्यूरेट होता है क्योंकि गाड़ी कहीं रुकती है चलती है, बट कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छा जो उसके अंदर फ़र्क आ गया था। तो वहीं मेरे को पता चल गया था कि हाँ भाई इस गाड़ी के अंदर ना अब माइलेज का इशू नहीं है। ये जो बार्स थे ये भी जो है अब उस तरीके से नहीं गिर रहे थे, काफ़ी रैपिडली जो है बार गिर रहे थे, जिसकी वजह से भाई बिल्कुल भी माइलेज ये गाड़ी नहीं दे रही थी। ट्रिप के अंदर माइलेज टेस्ट किया था तो इसने ऑल ओवर जो होता है ना कि भाई हाईवे पे भी, सिटी पे भी, पहाड़ पे भी मेरे को पंद्रह से सोलह का जो है माइलेज दिया है इसने with AC with full load चार जनों के अंदर। तो भाई माइलेज इस गाड़ी ने काफ़ी मेरे को अच्छा दिया, ठीक। तो ये चीज़ें मेरे को बतानी थी। अगर किसी को भी ये इशू आ रहा है भाई आपका जो है गाड़ी माइलेज नहीं दे रही है, आपके जो गाड़ी पिकअप नहीं दे रही है, आपकी गाड़ी के अंदर वाइब्रेशंस बहुत ज़्यादा हो रही हैं, तो भाई आप इस iridium spark plug पे जा सकते हैं। अगर मैं मॉडल नंबर आपको जो दोबारा से दिखाऊं, आ, आप देख लीजिए L K R seven B I X P. और ये ऐसा नहीं है कि nexon के लिए, अगर आप अल्ट्रोज़ है, पंच है, बी एस सिक्स मॉडल हैं, ठीक है, बी एस फोर मॉडल और भी हैं आपके पास टाटा की गाड़ियाँ, तो आप उनमें भी ये इंस्टॉल कर सकते हैं, क्योंकि मैंने उन गाड़ियों में भी डाले हैं, अच्छा खासा रिस्पॉन्स आया। और इस गाड़ी के अंदर तो भाई काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया। और अल्ट्रोज़ के अंदर भी मैं अब जो है चेंज कर रहा हूँ, क्योंकि अल्ट्रोज़ के मैंने अभी बुक करे हैं दो स्पार्क प्लग, क्योंकि एक मेरे पास है तो वो भी मैं चेंज करने वाला हूँ। तो भाई इस वीडियो से आपको जो थोड़ी सी हेल्प मिल गई होगी, मेरी गाड़ी का जो माइलेज इशू ख़त्म हो गया, पिकअप काफ़ी अच्छा हो गया। और एक बार जो है मैं आपको जो है इंजन स्टार्ट करके भी दिखा देता हूँ। गाड़ी थोड़ी सी गंदी हो रही है क्योंकि भाई ट्रिप के बाद से ना मैंने गाड़ी को साफ़ नहीं करा है, सीधा जो शोरूम पे साफ़ करवाऊँगा इसको। तो अगर मैं आपको दिखाऊँ, वीडियो भी मेरे को थोड़ी सी जल्दी जल्दी बनानी पड़ रही है क्योंकि गाड़ी <laughs> मेरे पास ज़्यादा टाइम पे रहती नहीं है। आप खुद ही देख लीजिए कि भाई वाइब्रेशंस, आप खुद ही देख लो भाई वाइब्रेशन आपको जो पता ही नहीं चलने की, बहुत ही कम हो गई है इसकी वाइब्रेशन। अगर मैं आपको दिखाऊं, ये देख रहे हैं, तो वाइब्रेशंस में सबसे ज़्यादा जो फ़र्क मिला है इस गाड़ी में। बाकी अंदर भी कोई भी वाइब्रेशंस नहीं है। ये देखिए कैबिन नॉइज़ बहुत कम हो गया, लिटरली फिफ्टी परसेंट हो गया। और जो फर्स्ट गियर के अंदर जो लैग मिलता था, जो फर्स्ट गियर के अंदर ये गाड़ी ठीक से उठा नहीं करती थी, उसके अंदर भी पिकअप आ गया है। तो इंस्टेंट पिकअप आपको जो मिल जाएगा गियर्स के अंदर, जैसे फर्स्ट सेकंड थर्ड गियर के अंदर जो पिकअप नहीं मिला करता था, उसके अंदर जो आपको फ़र्क मिल जाएगा। बाकी जो है माइलेज तो देखो बढ़ना ही है, जब गाड़ी का पिकअप अच्छा हो जाता है, एन वी एच लेवल जो काफ़ी जो डाउन हो गए हैं, उनके अंदर बहुत चीज़ें फ़र्क आया है, तो माइलेज जो है ऑटोमेटिकली देखो बढ़ना है ही। तो आई होप इस वीडियो से आपको जो मदद मिल गई होगी। और पूरे यूट्यूब पे जो है nexon के ऊपर ऐसी कोई भी वीडियो नहीं है, ठीक है। तो मैंने अपना जो ऑल ओवर एक्सपीरियंस बता दिया, और ये एक्सपीरियंस जो है सत्रह से अट्ठारह सौ किलोमीटर बाद में बना रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैंने डाला और बता दिया, ठीक है। मेरे चैनल पे आपको जो है कोई भी फेक चीज़ें नहीं मिलने वाली है, ठीक है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि भाई पैसा कैसे कमाया जाता है। तो मैं मिलता हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में, टिल बाय, टेक केयर, ध्यान रखें। और वीडियो में मैंने ऑलमोस्ट सब चीज़ बता दिया, अगर आपको और कुछ पूछना तो instagram पे मेरे से पूछ लेना, और मेरे को लगेगा तो इसका नेक्स्ट पार्ट भी मैं बना दूँगा, ठीक है।